हाँ तो welcome back guys और क्या हाल चाल सबके। तो फाइनली दोस्तों मेरी और आप लोगों की विश कंप्लीट हो गई है कि भाई ट्रिपल आर फ़िल्म जापान में हाईएस्ट ग्रॉसिंग इंडियन मूवी बन चुकी है। देखो गाइस बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि भाई ट्रिपल आर फ़िल्म जापान में एक हज़ार करोड़ करेगी, पाँच सौ करोड़ करेगी, पंद्रह सौ करोड़ करेगी, लेकिन गाइस ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉसिबल है क्योंकि जापान ना चाइना नहीं है। भाई जो इस फ़िल्म का ऑफिशियल कलेक्शन आया है वो है चार सौ दस मिलियन, यानी कि गाइस ये पच्चीस से छब्बीस करोड़ का कलेक्शन बैठता है। और भाई जो अभी तक इस फ़िल्म की जापान के अंदर फुटफॉल्स है वो है दोस्तों दो लाख इकहत्तर हजार, यानी कि guys it is massive, very massive.
है।
ये जो रिकॉर्ड जापान में ट्रिपल आर फ़िल्म ने बनाया है भाई ये फ्यूचर में ना बहुत लंबे समय तक रहने वाला है, इसको सिर्फ़ एस एस राजामौली ही बीट कर सकते हैं। और भाई अब हम बात करते हैं इस मूवी के इंटरनेशनल अवार्ड्स एंड नॉमिनेशन की। New York film critics circle award 2022 best director के लिए एस एस राजामौली को मिला है। और guys Philadelphia film critics circle award ये भी ट्रिपल आर फ़िल्म को मिला है।
है।
Best foreign language film, best cinematography, best score, best sound track, इन सभी कैटेगरी में ये award guys triple R film ने जीता है। और guys Los Angeles film critic award ये भी गाइस बेस्ट म्यूज़िक स्कोर के लिए एम एम कीरावानी को मिला है।
है।
नेक्स्ट अवार्ड आता है दोस्तों national road of review winner, ये भी ट्रिपल आर फ़िल्म को मिला है 2022 के लिए। और गाइस एक अवार्ड होता है हॉलीवुड क्रिटिक एसोसिएशन की तरफ़ से स्पॉटलाइट अवार्ड, ये भी 2022 के लिए दोस्तों ट्रिपल आर फ़िल्म ने ही जीता है। और भाई अब हम बात करते हैं इस मूवी के नॉमिनेशन की।
है।
हॉलीवुड क्रिटिक एसोसिएशन का जो अवार्ड है गाइस उसमें ये मूवी चार कैटेगरी में नॉमिनेट हुई थी। बेस्ट डायरेक्टर के लिए, बेस्ट पिक्चर के लिए, बेस्ट एक्शन मूवी के लिए और बेस्ट इंटरनेशनल फ़िल्म के लिए। नेक्स्ट है दोस्तों क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड में भी इस मूवी को धमाकेदार नॉमिनेशन मिले हैं। बेस्ट पिक्चर के लिए भी नॉमिनेट हुई, best visual effects, best foreign language film, best director S S Rajamouli, best song Naatu Naatu. Golden Globe award में भी इस मूवी को दो नॉमिनेशन मिले हैं दोस्तों। Best picture non English language के लिए इसको नॉमिनेशन मिला है, best original song Naatu Naatu के लिए इस मूवी को नॉमिनेशन मिला है। और भाई हॉलीवुड क्रिटिक एसोसिएशन में भी ना इस मूवी ने बहुत सारे नॉमिनेशन जीते हैं। एडिटिंग के लिए Shekhar Prasad, VFX Srinivas Mohan, original song Naatu Naatu M Keeravani, stunts के लिए दोस्तों किंग सोलोमोन। गाइज अभी रिसेंट टाइम्स में इंडिया की कोई भी ऐसी मूवी नहीं है जिसने इतने सारे इंटरनेशनल अवार्ड जीते हैं, बट ये गाइज ट्रिपल आर फ़िल्म ने कर दिखाया है। भाई हम इंटरनेशनल फ़िल्म अवार्ड की अगर हिस्ट्री देखें ना भाई तो इंडियन मूवीज के लिए ना गाइज ये 2010 में जाके इसके निशान मिलते हैं और उस टाइम पे my name is Khan ने भी काफी सारे अवार्ड जीते थे। तो गाइज let's see Oscar के अंदर ट्रिपल आर फ़िल्म क्या धमाल करती है। कमेंट सेक्शन में अपना ओपिनियन जरूर देना। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।